दोस्तो आईपेल 2022 में मुंबाई इंडियंस अपने जीत की पट्री पर पहुंच चुकिये और मुंबाई इंडियंस का अगला मुकाबला गुजरा टाइटन्स के खिलाफ होने वाला है जो कि आईपेल 2022 में काफी शानदार परदर सन्ग कर रही है ऐसे में मुंबाई इंडियंस में काफी बदला होने वाले है गुजरा से मुकाबला जीतने के लिए मुंबाई इंडियंस में कौन कौन से बदला होंगे ये सब आपको वीडियो में आगे हम बताने वाले हैं लेकिन उसे पहले अगर आप भी मुंबाई के सचे सपोर्टर हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें गुजरात के खिलाब 6 माई को होने वाले मुकाबले से पहले मुंबाई इंडियास ने दो बड़े अपडेट जारी कर दिये हैं पहली बड़ी अपडेट की बात करें तो पिछले मुकाबले में रितिक शौकीन को टीम में जगा दिया गया था लेकिन गुजरात के खिलाब मुकाबले में रितिक शौकीन की जगा अरजुन तेंडुलकर की टीम में एंट्री होने जारी है अर्जुन तेंदुलकर काफी बहतरी नितेज गेनबाज है और जुरत पढ़ने पर किफायती बल्लेबाजी भी कर सकते हैं बात के ने दूसरी सबसे बड़ी अपडेट की तो इस सीजन मुंबई की तरफ से जस्प्रित दुम्रा ने कोई कमाल नहीं दिखाया है मुंबई इंडियन्स गुजरात के खिलाफ जीत की इरादे से उतरने वाली है ऐसे में क्या मुंबई गुजरात के खिलाफ जीत दर्ज कर पाएगी या नहीं कमेंट बॉक्स में लिखकर आप लोग अपनी राहे हमें नीचे ज़रूर बताएं